सभी समूह की दीदियों को मेरे तरफ से नमस्कार। जी हाँ दीदी, आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से नमस्कार। आशा करती हूँ दीदी आप लोग स्वयं सहायता अच्छे से चला रहे होंगे। जी हाँ, एस एच जी को आप सभी से निवेदन है कि आप लोग स्वयं सहायता समूह के पांच सूत्र का पालन करती रहिए और एस एच जी को अच्छे से चलाते रहिए। जी हाँ, हमारे पांच सूत्र कौन से हैं? साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा। अगर दीदी आप इन पांच सूत्रों का पालन करेंगी तो आपका समूह सबसे अच्छा कहलाएगा। जी हाँ, और सरकार के द्वारा जो भी योजनाएं आएंगी सबसे पहले आपको वरीयता दी जाएगी। जी हाँ, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। अगर आपको योजनाओं का लाभ लेना है, जी हाँ, इसमें जो भी नौकरियां आ रही हैं उसका भी लाभ लेना है, तो आपको सबसे पहले पंचसूत्र का पालन करना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, आप दीदी खुद भी करिए और दीदियों से भी करवाइए, नियमबद्ध तरीके से पंचसूत्र का पालन कराइए। तो चलिए दीदी आज चलते हैं नए टॉपिक की तरफ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहले समूह बनता है, उसके बाद ग्राम संगठन बनाए जाते हैं, ग्राम संगठन के बाद दीदी क्लस्टर बनाए जाते हैं। जी हाँ, आज मैं आपको बताऊंगी कि दीदी संकुल संगठन का लेखपाल क्लस्टर संगठन का कर्मचारी होता है। जी हाँ, जो दीदियाँ होती हैं वो कर्मचारी होती हैं, उनकी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं जो आपको भी जानने की आवश्यकता है। जी हाँ, आप लोग को समूह के बारे में भी जानना है, ग्राम संगठन के बारे में भी जानना है और क्लस्टर के बारे में भी जानना है। कुछ दीदियाँ मुझे कमेंट की और ये पूछी कि दीदी हम तो बस समूह में जुड़े हैं, हमारा तो आजीविका में हो गया है या हमारा बीसी सखी में चयन हो गया, तो ये सब जानकारियाँ हम लेके क्या करेंगे। तो सबसे पहले दीदी आपको बता दूं कि अगर आप समूह में जुड़ी हैं तो आपको समूह के बारे में अच्छे से जानकारी रखनी होगी। जी हाँ, समूह क्या है, ग्राम संगठन क्या है, क्लस्टर में क्या है और सारे नियम क्या हैं, क्योंकि आगे भी चल के योजनाएं आएंगी तो आपसे सवाल पूछा जाएगा। जी हाँ, आपके ग्राम संगठन के बारे में, क्लस्टर के बारे में, समूहों के बारे में। तो आप जितना ज़्यादा हमारा वीडियो देखेंगे उतना ही ज़्यादा आपको नॉलेज बढ़ेगा, क्योंकि सब कुछ जानने की ज़रूरत है। जी हाँ, तो आशा करती हूँ आप मेरे सारे वीडियो को देखिए और निपुण हो जाइए समूह के बारे में, जानकारियों के बारे में। जी हाँ, चलिए दीदी चलते हैं आगे।
लेखपाल की जिम्मेदारियाँ, जी हाँ, हमारे क्लस्टर में जो लेखपाल दीदी होती हैं उनकी जिम्मेदारियाँ क्या-क्या हैं। लेखपाल की जिम्मेदारियाँ निम्न अनुसार होती हैं। संकुल संगठन का लेखपाल क्लस्टर संगठन का कर्मचारी होता है, आजीविका का कर्मचारी नहीं होता है। जी हाँ, ध्यान दें, आजीविका का कर्मचारी नहीं होता, इसलिए ऐसी कोई कंप्लेन ना करे जो आजीविका से रिलेटेड हो। दूसरा है, संकुल संगठन लेखपाल का मानदेय क्लस्टर संगठन की आय से देना चाहिए। जी हाँ, क्लस्टर संगठन की आय से देना चाहिए। जी हाँ, पहली बार स्टार्टअप आ जाता है दीदी को, बारह महीने स्टार्टअप फंड के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद जो क्लस्टर में आय आता है, आय क्या है, हम लोग जो ब्याज देते हैं उसी को क्लस्टर में आय बोला जाता है। जी हाँ, समूह हमारा जो हमारे समूह में ब्याज आता है वो हमारे समूह का आय है। जो हम समूह द्वारा ग्राम संगठन में जमा करते हैं वो हमारे ग्राम संगठन का ब्याज आय है। उसी प्रकार ग्राम संगठन द्वारा क्लस्टर में वापस किया जाता है, जो ब्याज होता है वो क्लस्टर का आय होता है। तो संकुल संगठन लेखपाल का मानदेय क्लस्टर संगठन की आय से देना चाहिए। लेखपाल को प्रतिदिन निर्धारित समय पर आकर क्लस्टर संगठन कार्यालय को खोलकर कार्य करना चाहिए। जी हाँ, जिस प्रकार ग्राम संगठन में वीओ ए को सबसे पहले आधा घंटा पहले ग्राम संगठन पे पहुँच जाना चाहिए और क्लस्टर खोलकर बैठना चाहिए, उसी प्रकार क्लस्टर संगठन में भी लेखपाल को प्रतिदिन निर्धारित समय पर आकर क्लस्टर संगठन कार्यालय को खोलकर कार्य करना चाहिए। लेखपाल को बैठकों को अनिवार्य रूप से उपस्थित होना चाहिए। सभी रिकॉर्डों, जी हाँ, सभी रिकॉर्डों एवं लेन देन को मिलाने की जिम्मेदारी लेना चाहिए। संकुल संगठन के सभी पुस्तक को समय पर ठीक से लिखना, लिखते रहना चाहिए। संकुल संगठन से आर्थिक लेन देन नहीं करना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान दें। संकुल संगठन से आर्थिक लेन देन नहीं करना चाहिए और नगद राशि को नहीं छूना चाहिए। संकुल संगठन के पुस्तक और वस्तु हुए वसूल हुए रुपए को कार्यालय में सुरक्षित रखने में सहयोग करना चाहिए।
संकुल संगठन के रिकॉर्ड को बिना अनुमति, जी दीदी इस बात का आप लोग विशेष ध्यान दें, संकुल संगठन के रिकॉर्ड को बिना अनुमति कभी भी बाहर नहीं ले जाना चाहिए। जी हाँ, अपने संकुल रजिस्टर को किसी को नहीं दिखाना चाहिए। लेखपाल को बैंक के लेन देन करने में सहायता करना चाहिए, मगर नगद लेन देन नहीं करना चाहिए। संकुल संगठन की जानकारी अनुमति के बिना बाहरी व्यक्तियों को नहीं देना चाहिए। जी हाँ, संकुल संगठन की जानकारी अनुमति के बिना बाहरी व्यक्तियों को नहीं देना चाहिए। ऑडिट होने के दौरान सहायता देकर समय पर ऑडिट को पूरा करवाना चाहिए। ग्राम संगठन की बैठकों में उपस्थित होकर, जी हाँ, ग्राम संगठन की बैठकों में उपस्थित होकर सहायिका को सहयोग करना चाहिए। संकुल संगठन द्वारा आयोजित प्रशिक्षणों में उपस्थित होना चाहिए। जी हाँ, संकुल संगठन द्वारा आयोजित प्रशिक्षणों में उपस्थित होना चाहिए। ग्राम संगठन की बैठकों में उपस्थित होकर सहायिका को सहयोग करना चाहिए। जी हाँ, दीदी का कर्तव्य है कि अगर जो ग्राम संगठन हमारा कमज़ोर है लिखने में, जी हाँ, ग्राम संगठन वीवो कमज़ोर है, उनके ग्राम संगठन में जाकर, बैठकों में जाकर दीदी की सहायता करना चाहिए। अगर उनको अच्छे से नहीं लिखना आ रहा है तो रजिस्टर लिखने में सहायता करनी चाहिए। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। आप सभी दीदियों से हमारा निवेदन है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और दीदियों से कराइए। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह में जब बैठक में बैठिए उन दीदियों को कराइए, जो ग्राम संगठन में बैठती हैं उनका कराइए और सीएलएफ में कराइए, क्योंकि ये सारी जानकारी आप ही लोग के लिए दीदी हमने डाली है। आप लोग हमारे Prerana tv Channel पर आकर सारी जानकारियाँ प्राप्त कीजिए और उसका अनुसरण भी करिए। जी हाँ, जब तक आप लोग अनुसरण नहीं करेंगी तब तक हमारा वीडियो बनाना बेकार है, क्योंकि आप लोग को जागरूक करने का ही हमारा अभियान है। जी हाँ, आप सब जागेंगी तभी हमारा सवेरा होगा, क्योंकि आजीविका मिशन चलाया जा रहा है आप ही लोग के लिए। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो फिर कहूँगी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जी हाँ, और स्वयं सहायता समूह को चलाते रहिए। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।